हेलो चिल्ड्रन, आज ड्राइंग की क्लास में हम आपके लिए लेकर के आए हैं landscape ड्राइंग। Landscape ड्राइंग में बच्चों हम फ्री हैंड भी काम कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप स्केल या किसी और टूल का यूज़ करें। तो यहाँ पर हम आपको बताएंगे कि आप फ्री हैंड ड्राइंग जो है वो किस तरीके से करेंगे बच्चों। सबसे पहले हम बीच से स्टार्ट करेंगे, सेंटर से काम करना स्टार्ट करेंगे इसमें, और सिंपल ड्राइंग ही सीखेंगे। तो देखिए किस तरीके से करेंगे, लाइंस किस तरह से जाती हैं उस पर विशेष आपका ध्यान होना चाहिए। फ्री हैंड ड्राइंग बिना किसी स्केल का यूज़ करते हुए। जब आप ड्राइंग करो थोड़ा सा आप अपनी सांस को रोकिए, उससे लाइंस हमेशा सीधी आएंगी। और आराम से करिए, कोई ऐसा नहीं है कि जल्दी है तो आप जल्दी करेंगे तो नेचुरली है लाइंस टेढ़ी मेढ़ी आएंगी ही आएंगी। पेंसिल को स्मूथ चलाइए। दूर का सीन है तो हर चीज़ उसी के अकॉर्डिंग बनानी होगी हमें। इस तरीके से हम हट्स जो हैं ऊपर नीचे बना लेंगे। ध्यान से देखते जाइए। हल्की पेंसिल चलाएंगे, डार्क पेंसिल चलाएंगे तो नीचे से पेंसिल नज़र आएगी बच्चों। अब आप देख रहे हैं यहाँ पर चूंकि ये Landscape है, जैसा कि आपको पता ही चल रहा है, मीन्स ऊंचा नीचा होगा यहाँ पर, तो हम एक लाइन में काम नहीं करेंगे इसको। अब जो हम असली काम इसमें हम दिखाने जा रहे हैं उस पर ध्यान रखिए आप कि जहाँ से हम पेंसिल रख रहे हैं आपको सीधे लाइन इसमें नहीं ड्रॉ करनी है। जहाँ से जो चीज़ हमें मिलती है, लाइन मिल रही है, आप जाने दीजिए। आपको ये नहीं देखना है कि ये ऊपर जा रही है लाइन या नीचे जा रही है। यही बच्चे हमारे Landscape की असली ब्यूटी है। जाता है ऊपर नीचे हाथ तो जाने दीजिए, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है उसमें हमें। दूर का सीन है जैसा मैंने आपको बताया, सन हम थोड़ा छोटा दिखाएंगे। एक दो आसमान में ऊपर बर्ड्स, कैसे बर्ड्स बनानी है, हाथ रखा और बस हल्का सा टच, बर्ड्स, बस इतनी काफ़ी है। नीचे थोड़ी सी हम बुशेस दिखा देंगे।
बस काफ़ी है इतना बच्चे। अब इसके बाद हमें स्केच पेन करना है। स्केच पेन करते समय भी आपको इसी बात का ध्यान रखना है कि स्केच पेन को आप पीछे की तरफ से पकड़ेंगे, आगे से नहीं पकड़ेंगे। आगे से पकड़ेंगे तो स्केच पेन की जो टिप है उसका इम्प्रेशन काफ़ी हार्ड पड़ जाएगा। पीछे से पकड़िए और आराम से आप लाइन लगाइए। अगर आपकी पेंसिल की लाइन से हट करके भी लाइन चल जाती है तो आप परेशान मत हो जाइए कि हमारी लाइन के ऊपर लाइन नहीं आई, क्या होगा, ऐसा कुछ नहीं है। होता है तो होने दो। देख रहे हैं, इस तरीके से आप सारी की सारी Landscape में आउटलाइन निकाल लेंगे। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि ये जो हमारी अनइवन लाइन है, लैंड है, तो उसको हम उसी तरीके से आउटलाइन करेंगे इसकी। ये देखिए इस तरीके से आराम से। बुशेस में चलाने का तरीका देखिए, स्केच कैसे चलाना है, आराम से चलाइए। इसी तरीके से यहाँ पर भी, ठीक है। पर लाइंस का बच्चों एक बात ज़रूर ध्यान रखना होगा कि जिस तरीके से हमारी लाइंस जा रही हैं, नीचे वाली लाइंस भी उसी तरीके से जाएंगी। अगर आप लाइंस का को अलग तरीके से कर देंगे तो फिर हमारा जो Landscape है वो अच्छा नहीं दिखेगा। इसलिए लाइंस को पहचानना ज़रूरी है। और ये मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि लाइंस हम किस तरीके से ड्रॉ करेंगे तो हमारी ड्राइंग जो है अच्छी तरीके से आ जाएगी। अब इसमें हम कलरिंग करेंगे। हल्का सा मैं कलर करके आपको बताती हूँ कि हमें कलर करना कैसे है बच्चों, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको बता रही हूँ, यहाँ हट में ही मैं सिखा रही हूँ किस तरीके से हमें कलर करना है बच्चे। आप कलर को भी पीछे से ही पकड़ेंगे, आगे से मत पकड़िए। आगे से पकड़ेंगे कलर के ऊपर बहुत ही ज़्यादा दबाव पड़ेगा और फिर वो कलर अच्छा नहीं आएगा। आपके पास कोई भी कलर हो उसका यूज़ कर सकते हैं। ऑयल पेस्टल है, ऑयल पेस्टल का यूज़ करिए, प्लास्टिक क्रेयॉन्स हैं या जो भी कलर है, स्केच पेन है, स्केच पेन से कर लीजिए। इस तरीके से आप थोड़ा सा कलर करोगे इसमें। और बहुत ज़्यादा कलर्स का यूज़ नहीं करना है। कभी आप जैसे पिंक कर लेते हैं या कुछ और कलर कर लेते हैं, उनको बैलेंस करना फिर मुश्किल हो जाता है। इसलिए फोर और फाइव कलर्स का ही आप यूज़ करिए। कलर चेंज कर लेते हैं। यहाँ रेड लगाया था तो हमने रूफ, डोर, डोर और विंडो तीनों में हमने यहाँ पर एक जैसा कर लिया। यहाँ पर हम ऑरेंज कलर का यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ आउटलाइन की हुई है।
ऑरेंज, सॉफ्ट हैंड चलाना है, टाइट हैंड बिल्कुल नहीं चलाना है। ठीक है बच्चों, इस तरीके से हम जो है कलर करेंगे। यहाँ पर देखिए बुशेस में कैसे कलर करना है। अब बुशेस ऊपर की ओर जा रही हैं तो हमारा हाथ भी ऊपर की तरफ ही जाएगा। ये देखिए, थोड़ा सा लेफ्ट हैंड का दबाव दे करके रखिए, प्रेशर दे कर रखिए अपने पेपर पर। ऊपर की तरफ ही हाथ ले जाना है हमें। पेपर को आप चाहें तो घुमा सकते हैं। अब यहाँ पर बच्चों, यहाँ आपको एक बात ये समझाना बहुत ज़रूरी है कि जैसे हमने यहाँ पे बुशेस में डार्क ग्रीन किया है और ये हमारा सारा यहाँ पर भी यहाँ पर भी लैंड पोर्शन है हमारा बच्चों, तो हमें कलर थोड़ा सा चेंज करना होगा। ध्यान से देखिए, ये सारा हमारा लैंड पोर्शन है। अगर हम हर जगह पे डार्क ग्रीन ही लगा देंगे तो पता ही नहीं चलेगा कि रास्ता कौन सा है और बुशेस वाला जो रास्ता है, जगह है, वो हमारी कौन सी है, तो उसमें हमें थोड़ा सा अलग कलर भी करना होगा। इसी तरीके से जब काफ़ी सारे ट्रीज़ हैं तो दूसरा ट्री भी हमें बनाने के लिए उसमें अलग कलर का हमें यूज़ करना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए, पहले यहाँ पर समझिए, जैसे मैंने यहाँ पर डार्क ग्रीन लगाया था तो अब हम यहाँ पर लाइट ग्रीन का यूज़ कर सकते हैं। अपनी ड्राइंग शीट के नीचे या ड्राइंग नोटबुक है तो उसकी बात दूसरी है। अगर शीट पर आप काम कर रहे हैं तो किसी दूसरे पेपर का यूज़ करना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज़ जिस चीज़ पर आप बना रहे हो उस चीज़ का टेक्सचर आ जाएगा आपकी शीट पर। इसलिए पेपर के नीचे एक और पेपर भी आपको लगाना ज़रूरी है बच्चे। ये देखिए, इस तरह से आप जो है कलर कर लेंगे। डबल कोट करें और भी अच्छा कलर लगेगा। कलर को थोड़ा सा सा राउंड शेप में घुमाइए, इस तरीके से राउंड शेप, डबल कोट अपने आप होता जाता है। इसके बाद ऊपर सन है, रेड कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं आप, यूज़ कर सकते हैं।
बर्ड्स सिंपल ब्लैक, कोई कलर नहीं इसमें, कुछ नहीं करेंगे, इस छोड़ देंगे। स्काई में मेन कलर करने का तरीका देखिए कैसे करना है। लंबा हाथ चलाएँगे बेटे, बड़ी जगह है तो लंबा हाथ चला सकते हैं, सॉफ्ट हैंड चलाएँगे बिल्कुल। जब हम पास में आएँगे तो अपने हाथ को बहुत ही आराम से चलाना है, स्लो चलाना है, जिससे कलर के ऊपर कलर ना चढ़ जाए या जिस चीज़ को हम बना रहे हैं उसके ऊपर कलर ना आ जाए। आराम से चलाइए। इस तरीके से आप स्काई बना सकते हैं। और आगे ट्री देखिए, ब्राउन, दो ट्री हैं बच्चे, मैंने आपको पहले बताया दो ट्री हैं तो हम एक जैसे कलर के नहीं कर सकते हैं। इससे क्या होगा, पता ही नहीं चलेगा कि एक दूसरा ट्री दूसरे वाले से कैसे अलग है। तो हम दोनों कलर्स का इस्तेमाल करेंगे। एक बार लाइट ग्रीन, राउंड शेप में हैंड चलाना है आपको। डबल कोड हो रहा है। अलग दिखाने के लिए डार्क ग्रीन का यूज़ करिए। पता लग रहा है ना, लाइट और डार्क जैसे ही हमने यूज़ किया तो हमें पता लगने लगा कि दोनों ट्रीज जो हैं वो अलग-अलग हैं। ठीक है, तो इस तरह से हमें थोड़ा सा अलग-अलग कलर का जब हम यूज़ करेंगे तो पता लग जाएगा कि चाहे जितना हम काम करें, कलर का डिफ्रेंशिएशन तो बच्चों रखना ही होगा हमको। अंदर की जगह है, संभाल कर हाथ चलाइए। ये मैंने आपको बच्चों वो सब चीज़ें मैंने बता दी हैं जो ज़रूरी हैं आपके लिए। कलर किस तरह से करना है, कलर को कैसे चूज़ करना है, अगर दो ट्रीज़ हैं या दो से ज़्यादा ट्रीज़ हैं तो उनमें डिफ्रेंशिएशन किस तरीके से दिखाना है हमको, लाइंस को किस तरह से यूज़ करना है, ये मैंने आपको बताया। इसी तरीके से बुशेस का मैंने बताया, लैंड का बताया, और यहाँ पर देखिए ये Landscape का सबसे वो वाला पार्ट है जो नज़दीक है, पास वाला पार्ट है। यहाँ पे मैंने कलर बिल्कुल चेंज कर दिया। सॉफ्ट हैंड चलाइए, कलर पर प्रेशर देने की कोई ज़रूरत नहीं है। इस तरह से आप पूरे में कलर कर लेंगे। और पूरे में कलर करने के बाद बच्चों मैं आपको वो शीट दिखा रही हूँ जिसमें मैंने कलर पहले से करके रखा हुआ है। ये देखिए, आप इस तरह से अपने Landscape को बना करके बेटे तैयार कर सकते हैं। देख रहे हैं यहाँ पर मैं आपको एक और ऐसी खास बात बता रही हूँ कि हम लाइट और डार्क कलर किस तरीके से दिखा सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए मैंने कलर का जो यूज़ किया हुआ है, अपने हाथ को और भी ज़्यादा सॉफ्ट कर दिया है, तो उससे पता लग रहा है यहाँ पर जो हमने हिल्स बनाई हैं वो बिल्कुल एकदम लाइट हो गई है, तो पता ये लग रहा है कि ये हिल्स की ऊंचाई है। और यहाँ पर ये हिल्स नीचे आ रही हैं तो हमने यहाँ पर डार्कनेस यानी डेप्थ दी है। ये चीज़ मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, जो सबसे पहले आपको मैंने बताया था कि कहाँ पर हमें डेप्थ देनी है और कहाँ पर हम हमको लाइट यूज़ करनी है। पेंसिल शेडिंग के साथ मैंने बताई थी। तो सेम हम चीज़ कलर के साथ भी करेंगे। कहीं पर डेप्थ दिखानी है यानी गहराई दिखानी है तो हम अपने कलर को थोड़ा सा सा डार्क चला देंगे, टाइट हैंड चला देंगे और दो तीन बार कलर को फिराएंगे तो उससे कलर में डार्कनेस आ जाएगी, डेप्थ दिखाई देने लग जाएगी। यहाँ पर देखिए सब जगह पर डेप्थ है, यहाँ पर लाइट है। उससे पता चलता है कि हमको अपना हाथ, हमें अपना कलर किस तरीके से करना है। सेम यहाँ पर स्काई में भी काफ़ी फर्क है। ये आप देखिए, ये हाथ चलाने का मेथड है। ठीक है, जब आप हाथ चलाएंगे तो बहुत ही स्मूथली हाथ चलाइए, आराम से चलाइए। स्काई बड़ा है तो आप आराम से खींच करके हाथ चला सकते हैं, लंबा हाथ चला सकते हैं। ये देखिए, आपको मैंने बताया था जब आप आसमान में उड़ते हुए पक्षी दिखाएंगे, बर्ड्स दिखाएंगे तो बिल्कुल छोटे दिखाइए, उनकी ब्यूटी बिल्कुल अलग होती है। अगर आप बड़े-बड़े दिखा देंगे, दिखाएंगे तो बच्चों आसमान में उड़ता हुआ पक्षी इतना बड़ा नहीं दिख सकता है, तो बिल्कुल छोटे दिखाइए, आराम से दिखाइए। इस तरह से आप देख रहे हैं कि हमने यहाँ पर डिफरेंट कलर का यूज़ करते हुए किस तरह से हमने अपने पूरे Landscape को क्लियर किया है कि कौन सा ट्री किस कलर में हमें करना है। अलग-अलग कलर्स का यूज़ करते हुए हमने ग्रीन में ही शेड्स का, लाइट और डार्क का यूज़ करते हुए हमने इस Landscape को बच्चों कंप्लीट किया है। बुशेस में भी आप देखिए, जो हमने आपको पहले मेथड बताया था वही मेथड हमने यहाँ पर यूज़ किया है। लैंड में किस तरीके से हम नीचे आती हुई ज़मीन को काम करेंगे तो हमने अपने हाथ को भी नीचे की तरफ ही यूज़ किया है, कलर को हमने नीचे की तरफ यूज़ किया है। तो ये बच्चों प्रैक्टिस की चीज़ है। जब आप कोई भी ड्राइंग करें, कम से कम दो और तीन शीट एक ही चीज़ की बना करके देखें और फिर फर्स्ट शीट को और लास्ट वाली शीट को आप देखें तो आपको अपने आप महसूस होगा कि हमने फर्स्ट शीट में जो काम किया था वो क्या हमारा आया था और लास्ट वाली शीट में हमें कितनी क्लियरनेस और कितना हमको पता चल रहा है कि हमने कितना अच्छा काम कर लिया है। तो बच्चों इसको आप करिए, देखिए और हमें अपनी वीडियोस और अपनी फ़ोटोज़ अपनी क्लास टीचर मैम को भेजिए और वो हमारे पास तक आ जाएंगी और हम उनको देख करके पता करेंगे कि आप कैसा काम कर रहे हैं। बच्चों आप करिए, एंजॉय करिए। तब तक के लिए बच्चों टाटा बाय, ओके, फिर मिलेंगे हम प्यारे बच्चों।